बूढ़ा, लंगड़ा, लूल्हा, साठ साल से ऊपर जो चलने फिरने नहीं सकते हैं, उसका पैसा को काट के जो जवान है, चलने फिरने वाले हो, कमा खा सकते हैं, उस पैसा को आप अठारह साल से पचास साल को दे रहे हैं। मैया सम्मान योजना है। आप अगला बार जिताइएगा तो दिसंबर से नवंबर है, चुनाव नवंबर में है और वो कहते हैं कि दिसंबर में हम पच्चीस सौ रुपया देंगे। इंडिया गठबंधन को जो बीजेपी कांग्रेस जेएमएम है, उसे भी लोग समझ गया है। अब क्या करना है, जनता के पास वो लोग विकल्प के रूप में झारखंड पार्टी को देख रहे हैं। इस बार हमारे बिना, झारखंड पार्टी के बिना सरकार नहीं बनेगा।
जेएमएम मैया सम्मान योजना के नाम पर लुभा रही है। झारखंड पार्टी के पास क्या एजेंडा है झारखंड को लेकर? झारखंड के विधानसभा चुनाव की घोषणा हो चुकी है और तमाम राजनीतिक दल अपने अपने तरीके से जनता को लुभाने में लगे हुए हैं। अभी हम लोग रांची में हैं और यहाँ झारखंड पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष ने पांच विधानसभा सीटों पर अपने प्रत्याशियों की घोषणा की है। हम उनसे समझते हैं। दादा, पहले तो स्वागत है जोहार। कह रहे हैं कि एक तरफ बीजेपी गोगो दीदी योजना के नाम पर जनता को लुभा रही है, जेएमएम मैया सम्मान योजना के नाम पर लुभा रही है, झारखंड पार्टी के पास क्या एजेंडा है झारखंड को लेकर?
देखिए, एक चीज़ है, इस पर हम बहुत चर्चा नहीं करना है। ठगने वाली बात पर हम लोग चर्चा नहीं करते हैं, हम कर्म पर विश्वास करते हैं। गोगी गोगो दीदी योजना पर हम क्या चर्चा करें। देखिए, ये तो ठगने वाला है, जनता को बेवकूफ़ बनाने वाला है। ये आज आज जो भर रहा है, कहता है कि बीजेपी वाले लोग कर रहे हैं कि नहीं, ये योजना में आप वोट दीजिएगा, जिताइएगा तो आपको अढ़ाई हज़ार रुपया देंगे। एक तरफ कह रहा है कि मैया सम्मान योजना है, आप अगला बार जिताइएगा तो दिसंबर से नवंबर है, चुनाव नवंबर में है और वो कहते हैं कि दिसंबर में हम, जनवरी से हम उसको पच्चीस सौ रुपया देंगे। तो अगर देना है तो आज दीजिए। एक तरफ एक हज़ार रुपया दे रहे हैं तो एक बूढ़ा, लंगड़ा, लूल्हा, साठ साल से ऊपर जो चलने फिरने नहीं सकते हैं, उसका पैसा को काट के जो जवान है, चलने फिरने वाले हो, कमा खा सकते हैं, उस पैसा को आप अठारह साल से पचास साल को दे रहे हैं। तो आप न्याय कर रहे हैं कि अच्छा कर रहे हैं कि गलत कर रहे हैं, तो उस वे लोग जाने जो देने वाले हैं। आज कह रहे हैं कि अढ़ाई हज़ार फिर देंगे, आप जिताइएगा तब देंगे। तो ये सब ये योजना ठग योजना है, लोगों को बेवकूफ़ बनाने का, ठगने का ये योजना है। तो उस पर हमको कुछ नहीं कहना है।
हम उनका दिल जीत के जो काम हम जब जिस समय हम पद पर थे, जो हमने किया उस बात को बताकर हमने वोट लेने का काम कर रहे हैं और विकल्प के रूप में इस पर झारखंड पार्टी को लोग देने के लिए तैयार हैं और इस पर निश्चित रूप से हम लोग विकल्प के रूप में और तीसरा मोर्चा के रूप में इस बार हमारे बिना, झारखंड पार्टी के बिना सरकार नहीं बनेगा।
पलायन विस्थापन रहेगा झारखंड पार्टी के मूल मुद्दे में।
सब कुछ रहेगा। हमारे एजेंडा देखिए, दो दिन के अंदर हम लोग अपना मैनिफेस्टो बना रहे हैं, उसमें सारे चीज़ आ जाएगा, सारे चीज़ होगा।
झारखंड पार्टी का इतिहास है झारखंड के अंदर, क्या लगता है जनता को कैसे किस तरीके से आप लोग?
हाँ, देखिए, भली भांति समझ रहा है बीजेपी को, बीजेपी से भी लोग समझ गया है और इंडिया गठबंधन को जो बीजेपी कांग्रेस जेएमएम है उसे भी लोग समझ गया है। अब क्या करना है जनता के पास, वो लोग विकल्प के रूप में झारखंड पार्टी को देख रहे हैं।